आज की इस वीडियो में आप सबी का स्वागत हैं मेरा नाम है तरुन मलिक आज की जो हमारी वीडियो है वो एक complete online hypnotherapy का session है हमारी भूग को बढ़ाने के लिए भूग को बढ़ाने से मेरा मतलब आ जाता है कि जब हम चाहे अपना weight हम बढ़ाना चाहते हैं चाहे ना भी करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि हम जितना हम अभी खाना खा रहे हैं उससे थोड़ा अधिक मातरा में खाना खाना हम स्टार्ट कर दें लेकिन हो नहीं पा रहा थोड़ा सा खाना खाते हैं उसके दादा हमसे खाया नहीं जाता जबकि हम जानते हैं कि हमें खाना है लेकिन ब एपी session की मदद से हम उसी limit को तोड़ेंगे तो हम करेंगे क्या हम हिपनोसिस की मदद से हमारा जो subconscious mind रहता है वहाँपर reprogramming करेंगे सीधा route level पर जाकर जिससे खाने को लेकर जो हम एक limit हम जो set कर चुके हैं उसको हम break करके और आगे तक खीच सके दीरे दीरे उसको हम आगे खीचेंगे तो जितने हम एक required मातरा में खाना खाना चाते हैं तब तक हम उस लेवल पर पहुचेंगे उसके लिए हमें करना क्या है आपको इस सेशन को डेली बेसिस पर सुनना है एवरी सिंगल डे बस यही आपने काम करना है बागी कोछ और इस वीडियो की वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी गई है तो अभी आप इस वीडियो को यहाँ पर पॉस कर सकते हैं पहले उन इस वीडियो को पूरा कर लीजे जब वो पूरी हो जाती है दनम इसी वीडियो को आगे कंटिन्यू करेंगे सेशन को शुरू करने से पहले अगर आपके साथ यह सेम प्रॉब्लम या किसी भी प्रकार की कोई भी मानसिक समय सा है जिसके लिए पर्सनलाइस्ट ट्रीट्मेंट करवाना चाहते हैं या इप इस प्रोसेस को सीखना भी चाहते हैं तो जो नंबर इस समय आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है वहाँ पर आप हमें कॉल या वट्सटैप कर सकते हैं सारी इंफॉमिशन आपको हम प्रोवाइड कराएंगे शुरू करें सबसे पहले किसी कंवर्टेबल पोजिशन पर आकर ही सेशन को सुने अपना सारा ध्यान सामन कि दिवार पर किसी भी पॉइंट पर बना दें वंडर्फॉल और अब तीन लंबी घैरी सास लें नाक से लें और मूँख से छोड़ें बहुत बढ़िया अपना सारा ध्यान अपनी सासों पर बनाये रखें मैसूस करें हर एकसास को शरीर के अंदर आता हुआ और बाहर जाता हुआ हर एकसास जो आपकी शरीर के अंदर आ रही है वो आपकी शरीर में रेलैक्सेशन और कमफर्ट को बन रही है और हर एकसास जो आपके शरीर से बाहर जा रही है वो सारा पेंग, सारा डिसकंफर्ट दूर कर रही है अपने शरीर के एक एक कोने में अपनी सासों को आता हुआ और बाहर जाता हुआ महसूस करें हर एक सास के साथ आप और ज़्यादा रिलाक्स और ज़्यादा कमफरटेबल महसूस कर रहे है तो जैसे जैसे आप सास ले रहे हैं वैसे वैसे आपके लिए आखों को खुला रखना उतना ही कठेन होता जा रहा है तो उसके लिए मैं आप पांच से जीरो तक गिनूँगा और मेरे जीरो बोलने पर आप अपनी आखे बंद करेंगे और हिपनोसिस के गहरे ट्रांक्स में चले जाएंगे मैं गिंदी शुरू करता हूँ पांच चार तीन दो एक और जीरो टीप स्लीड आखे बंद feel completely relaxed, completely relaxed अपनी साथों को शरीर के अंदर आता हूआ और बाहर जाता हूआ महिसूस करें हर एक सास आपके शरीर में relaxation और comfort को बर रही है और बाहर जाते हो इस सारा pain, सारा discomfort दूर बर रही है wonderful मेरी आवास के साथ साथ अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी आवास सुना ही दे रही है तो वो भी आपको सम्मोहन के और गहरे ट्रांस में ले जाने में मदद कर रही है वेरी नाइस एंजॉइ करें इस हिपनोसिस के ट्रांस को और हर एक सास के साथ अपने शरीर को और ज़दर रिलेक्स होता हुआ भी अनुभब करें Wonderful तो अब मैं एक से दीन तक गिरूँगा और मेरे दीन बोलने वर आप अपने आपको एक स्टेर केस के ओपर खड़ा हुआ इमेजन करेंगे एक, दो, और तीन एमेजन करें कि आप एक स्टेर केस के ओपर खड़े है और सीड या नीचे के तरफ जा रही है इस स्टेर केस में टोटल 20 स्टेप्स है तो क्योंकि यहाँ 20 स्टेप्स है तो मैं एक से बीस तगिनूँगा और मेरी हरे गिंति के साथ इस साथ आपको हिपनोसिस के और गहरे ट्रांस में लेकर जाएगा हर एक कदम हिपनोसिस के स्ट्रांस को पहले से दो गुना जादा बढ़ा देगा so with every step you will go twice as deep wonderful शाबाज तो मैं किंदी शुरू करता हूँ एक अपने right leg से स्टार्ट करें दो अब अपने left leg से तेन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठ्रा अन्निस और पीस इस समय आप स्टेर के इसके बॉटम पे हैं और आप फिपनोसिस के बहुत गहरे टांस में हैं आपका तर्ण और आपका मन सम्मोहन की बहुत ही जादा गहराई में हैं इस समय और आपको बहुत अच्छा लग रहा है आनंद आ रहा है आपको और आपको बहुत बढ़ी है तो अब जहां पर आप खड़े हैं वहां से सामने एक छोटा सा कॉरिडूर है और कॉरिडूर के एंड में एक गेट है आप चलिए उस गेट के सामने जाकर खड़े हो जाए पास में ही गेट है वो शबाश जैसे ही आप उस गेट के आगे पहुँचे हैं मारुख जाएए क्योंकि अब मैं दुबारा से एक से तीन तक गेनूगा और इस बार मेरे तीन बोलने पर आप गेट खोलेंगे और दूसरी तरफ चले जाएंगे और पीट पीछे अपने गेट को बंद करेंगे मैं गिंती चुरू करता हूँ एक दो और तीन उस गेट को खोलेंगे दूसरी तरफ चले जाएंगे और गेट को पीछे से बंद करतेंगे जैसे ही आप पलटे हैं तो आप देख पा रहे हैं आप एक बहुत ही बड़े और सुन्दर घास के मैदान में है जैसे हम पार्क में देखते हैं वैसा ही एक बड़ा सुन्दर और बहुत विशाल दूर दूर तक फैलावा ये घास का मैदान है बहुत अच्छे से यहां पर घास कटी है बहुत ताजगी है जो आप अपने चेहरे पे पढ़ती हुई महसूस कर पा रहे है एक भीनी भीनी घास की पूरे एरिया में खुश्बू सी फैल गई है वो भी आप सून पा रहे है तो सबसे पहले अगर पाउं में आपने कुछ पहन रखा है तो उसको उतारे और नंगे पाउं इस घास को महसूस करे अपने पाउं तले और थोड़ा सा घूमे इस घास के मदान में हर एक कदम जो आप इस घास के मदान में ले रहे हैं वो भी आपको हिपनोसिस के और गहरे ट्रांस में ले जाने में मदद कर रहा है हर एक कदम सब्मोहन के ट्रांस को पहले से दो गुना जाता बढ़ा रहा है वंडरफुल चलते चलिए चलते चलिए शावाश एंजॉय करिए इस पार्क को इस घास के मिदान को वंडरफुल चलते चलिए चिडिया हैं उड रही हैं उनके चहकाने की आवाज और पंको की आवाज को भी आप सुन पा रहे हैं शावाश चलते चलिए अलका सा आगे चलके आप देख पा रहे हैं एक सेव का पेड़ है और उस पेड़ के नीजे कुछ सेव किरे हैं आप जाए उस पेड़ के पास कोई सा भी एक सेव उठाएं जो आपको लगता है सबसे साफ है उसको उठाएं अच्छे से साफ करें और उसको खाएं फील करें उस सेव की मिठास को अपने मूँ में इतना टेस्टी और इतना मीठा सेव है आपको बहुत अच्छा लग रहा है उसे खाने में उस सेव को खाते हुए घूमना शुरू कर दीजिया चलते चलिए उस घास के मदान में सेव को खाते रहें और चलते रहें इंजॉय करिए अपनी इस वाक को तो हलका सा आके जाके एक बेंच है क्योंकि हम इती देर से खड़े हैं चल रहे हैं एक सफर हम अपना कंटीनियू कर रहे हैं थोड़ा हम भी थक गए आप जाए उस बेंच की ओपर जाके आरहां हमसे बैट जाए रिलैक्स करें और उस बेंच के बवल में ही छोटा सा डस्पिन जो सेव के बीज है या जो भी हिस्सा सेव का बच गया है उसको डस्पिन में डालें आपको साफ सफाई अच्छी लगती है आप एक रिस्पॉंसिबल एंसान है इसलिए आप कुड़ा नहीं पहलाते जिसकी जो जगे होती है उसको आप वही पर रखते हैं आप एक समयदार नागरिक भी है वंडर्फॉल अब जिस बेंच पर आप बैटे हैं ये बहुत ही स्पेशल बेंच है ये बेंच धरती मा की ताकत से जो भी इस बेंच पर बैटता है उसके शरीर में से हर एक परकार की नेगटिविटी को खत्म कर देता है और उनकी जगह भर देता है मदर अर्थ की पॉजटिव एनर्जी को और ये पॉजटिव एनर्जी एक सुर्क्षा कमच के प्रकार हमारे शरीर के चारों तरफ बन जाएगी और लाइफ लॉग हमें हर एक प्रकार की नेगटिविटी से बचाती रहेगी तो जैसे जैसे मैं बॉड़ी पार्ट का नाम लोगा वैसे वैसे आप इमेजन करेंगे उस बॉड़ी पार्ट को इस प्रोटेक्टिव एनर्जी में कमर होता हुआ वंडर्फल तो क्योंकि हम बैंच पर बैटे हैं और हमारे पाउं धर्टी को छूँ रहे हैं तो धर्टी से जो पॉजटिव एनर्जी है वो हमारे पाउं से दीरे दीरे बढ़नी शुरू हो रही है हमारे शरीर के बागी हिस्से की तरफ तो इमाजन करें कि आपके पैरों की उगलियों से एक सुरक्षा कवच इन्विजिबल सुरक्षा कवच धीरे धीरे बन रहा है कवर कर रहा है आपके पाउं को आपकी एडी आपके एंकल तक दोनों पाउं अच्छे से कवर हो चुके हैं यहां से हर एक परकार की नेगटिविटी को भर दिया है वंडर्फल एंकल से होते हुए अब यह पॉजिटिव एलर्जी उपर की दरफ जा रही है कवर कर रही है आपके काफ को और आपके गुटने अच्छे से कवर हो चुके हैं और यहां से हर एक प्रकार की नेगटिविटी को जड़ से कत्म कर गुटनों से अब यह पॉजिटिव एनर्जी आपकी थाइस को कवर कर रही है आपके हिप्स को और आपके सेक्स और यहां से हर एक प्रकार की नेगटिविटी को जड़ से करके केवल रेलेक्सेशन और पॉजिटिविटी को भर दिया है तो इस समय आपकी पूरी लोवर ब पॉजिटिविटी को घंठ करके केवल रेलेक्सेशन और पॉजिटिविटी को भर दिया है अब यही पॉजिटिव अनर्जी धीरे अपक利 निजेश्ट पर बोडी को OVER कर रही है, Studying whether your stomach, आपकी पेट को over कर रही है, आपकी कमर को कवर कर रही है, हिआपकी पीट और आपकी च्छाती। completely इस positive energy में cover up हो चुके हैं हैं। और यहांसरे हर इक प्रकार की negativity को zagड से खत्म करके, केवल relaxation और positive energy को बढ़ दिया है। च्छाती से अब यह positive energy आपके कंदों को cover कर रही है दोनों कंदे अच्छे से cover up हो चुके हैं और यहां से हरी प्रकार की negativity को जड़ से खत्म करके केवल relaxation और positivity को भर दिया है कंदों से अब यह positive energy आपके हातों को cover कर रही है आपकी biceps, आपकी triceps, आपकी कोनी, आपकी forearm, आपकी कलाई और आपके हातों के उमियों तक completely एस positive energy ने आपके दोनों हातों को cover कर लिया है यहां से हर एक प्रकार की negativity को जड़ से खत्म करके केवल और केवल relaxation और positivity को भर दिया है wonderful अब दुबारा से यह positive energy आपके शरीर के बाकी हिस्से की तरफ बढ़ रही है स्टार्टिंग कर रही है आपके गले से और आपकी गरदन से यहां से सारी negativity को जड़ से करके केवल relaxation को बर दिया है positivity को बर दिया है यही positivity आप ऊपर जा रही है cover कर रही है आपके चहरे को आगे से भी पीछे से भी completely cover कर दिया है till the top of your head आपके सर के उपरी भाग तक आपका पूरा सर अच्छे से cover up हो चुका है और यहां से हर एक प्रकार की negativity को जड़ से करके केवल relaxation और positivity को बर दिया है बहुत बढ़िया तो इस समय आपका पूरा शरीर completely मदरज के द्वारा दी गई जो positive energy है उसमें अच्छे से cover up हो चुका है और यहां से सारी negativity को जड़ से करके केवल और केवल relaxation और positivity को बर दिया है internally भी, externally भी, physically भी और psychologically भी हमारा शरीर completely positive है healthy है और relaxed है wonderful अब उस bench पर से उठें और दुबारा से इस पार्क में अपना सफर continue करें चलते चलिए आगे, शाबाश, अब आप अपनी हर चाल में एक नई ताकत को, एक नए जोश को, एक नए हलकी बन को अनुभव कर पा रहे है साथ साथ, हर एक कदम hypnosis के ट्रांस को डबल तो कर ही रहा है very nice हलका सा आगे जाके, देखिए उस पार्क में एक टेवल लगा है, बीचो बीच और उस टेवल के ओपर आपका मन पसंद खाना है जो भी खाना आपको अच्छा लगता है जैसा भी वो खाना है कहीं का भी है जिस भी टाइप का है जो भी आपको अच्छा लगता है बहुत सारी चीज़ें हैं उस टेबल के ओपर और इस सब आपके लिए है और आप स्टार्ट करिये खाना धीरे धीरे खाने को खाएं अच्छे से चबा कर खाएं वंड़र आप खाने का सम्मान करते हैं खाने की इज़त करते हैं आपकी किस्मत में खाना है बोजन है और वो आपको हर दिन प्राप्थ हो रहा है हर दिन आप उसे खा पा रहे हैं इसलिए आप खाना कम्प्लीटली खतम करते हैं पूरी प्लेट साफ कर देते हैं और ये बहुत ही अच्छी है बिट है हमें हमेशा खाने को इसी प्रकार खाना चाहिए कुछ भी जूटा नहीं छोड़ना सब खत्मदरना है आप लेट में उतना ही ले जितना आप एक बारी में खा सकते हैं और देखिए आप अपनी नौर्मल कुउंटिटी से थोड़ा ज़्यादा खा रहे हैं बहुत कमफ़र्टेबली बहुत आराम से एजली आप एक्स्ट्रा खा खा पा रहे हैं क्योंकि अब आप अपनी डाइट को चेंज करना चाहते हैं आप खाना और ज़्यादा खाना चाहत है इसलिए जो आपकी एक लिमिट है वह आज ब्रेक करके आपने जादा खाना खाया है और आप बहुत कंफ़र्टेवल हैं बहुत खुश हैं और पूरे कंट्रोल में हैं वंडर्फॉल दीरे-दीरे सारे खाने को खाएं एंजॉय करें और खाने का शुक्रिया ना करें धन्यवाद कहें कि आज आज आपको खाना प्राप्त हुआ है बहुत बढ़िया इसी प्रगार हर बार जब भी आप खाना खाते हैं आप खाने का सम्मान करकर ही उससे खाते हैं आप उतना ही खाते हैं जितना आप खत्म कर सकते हैं और हर बार आप अपनी limit को cross करते हैं और ज़्यादा आगे बढ़ाते हैं तो जब भी आप खाना खाते हैं आप अपनी limit को आगे बढ़ाते रहते हैं और उस limit तक लेकर आते हैं जिस limit तक आप जाना चाते हैं Wonderful तो अब मैं एक से तीन तक गिनूँगा और मेरे दीन बोलने पर या सेजेशन्स आपके सब काउशिस माइंड में रेजिस्टर हो जाएंगे एक, दो, और तीन आपको खाना बहुत अच्छा लगता है आप हमेशा अपनी limit से हलक असा जादा ही खाते हैं और जितना जादा खाना आप खाते हैं उतना ही strong और healthy आप फील करते हैं इसलिए आप खाना हमेशा एक अच्छी नियत, एक healthy mind और एक healthy body के सोच रखकी ही खाते हैं बहुत बढ़िया आप कभी भी खाने की wastage नहीं करते जितना भी प्लेट पे लेते हैं पूरा खत्म करते हैं क्योंकि आप एक role model है, एक example है दूसरे के लिए आपको देखकर और लोग भी अपना खाना पूरा खत्म करते हैं आप से inspire होके बाकी लोग भी अपने limit cross करके extra खाना खाते हैं ताकि वो अपनी diet को और बहतर कर सके wonderful यह suggestions आपके subconscious mind में register हो चुके हैं और यह lifelong यहीं रहेंगे और अपना काम करते रहेंगे तो जब जब आप खाना खाने बैठते हैं कहीं भी कभी जिस भी प्रकार का खाना है कुछ भी खाते हैं छोटी quantity में बड़ी quantity में जब भी आप खाना खाते हैं तो यह suggestions आपके subconscious mind में reactivate हो जाते हैं और यह अपना काम उसी प्रकार से करते हैं जिस प्रकार के लिए इंको आपकी mind में register कराया गया है wonderful बहुत बढ़िया तो इसी positivity और इसी control और इसी power के साथ मैं waking up process शुरू करता हूं और उसके लिए मैं zero से पास तक गिनूँगा जहां मेरे पांच बोलने पर आप अपनी आखे खोलेंगे और hypnosis के ट्रांस से बहार आजाएंगे आखे खोलने के बाद भी जो भी suggestions आपके सब conscious mind में register कराये गए वो वही रहेंगे वो lifelong अपना काम करते रहेंगे wonderful तो मैं किंती शुरू करता हूं जीरो एक दो तीन चार और पांच आइस उपन वाइड वेक वन टू त्री फोर और फाइब दिर दिर में आखे खोले आप बहुत ही positive इंसान है आप खाने का सब्मान करते हैं उसकी इसद करते हैं और आप हर बार अपना खाना पूरा खत्म करते हैं और धीरे धीरे अपने limit को बढ़ाते रहते हैं कि शाबाज दिर दिर में आखे खोले wonderful तो सबसे पहले हमने क्या करना है हमने दोनों हाथ लेने हैं ऐसे रप करना है और एक लंबाग घहरा सास लेना है कि थोड़ी स्ट्रेशिंग करना चाहें तो आप वह भी कर सकते हैं कि करते करते मजे भूग लगई तो आदका सेशन आफ अफ सुन चुके हैं यह आपको पर डेली सुनना है अगर आप चाहते हैं कि अपनी limit को क्रॉस करना है अपनी diet को भाथर करना चाहते है आपका goal कुछ कुछ भी हो सकता है आपका टार्गेट कुछ भी हो सकता है वो इतना important नहीं है important अपने डाइट को भैतर करना से сп तो जो लोग अपनी diet को भैतर करना चाहते हैं और जाधा खाना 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 चाहते हैं जिस्भी reason से तो उसके लिए अप एस session को daily basis इस पर सुनिएगा हर दिन अब सुनना कब है रात को सोने से पहले उस सुबह जस्ट उठने के बाद ये दो फिक्स कर लीज़े टाइम किसी कारणवर्ष आप किसी एक टाइम नहीं सुन पाते हैं तो कोई एक सिंगल टाइम भी चलेगा लेकिन ट्राय करें इन दोनों में से को कोई एक ही टाइम हो ठीक है सुनना डेली है अब बदलाव कितने दिनों में आएगा तो उसकी जानकारी पहले से नहीं होती हम एक मेंटल लेवल पर रिप्रोग्रामिंग कर रहे हैं जिसका बदलाव अलग-अलग इंसानों पर अलग-अलग टाइम पीरिड पर आ सकता है व और मैंने भी वो क्या है जब हम डेली सुनेंगे तो ही चेंज आएगा सिंपल असट बस यहीं आपने करना है हर दिन बिना डिले बिना फेल सुनना है इस सेशन को ठीक है तो अब इसी भूख और इसी कंट्रोल के साथ मैं इस सेशन को यहें पर खत्म करता हूं I hope आपको करना चाहते हैं तो उसको जरूर लिखेगा हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपके टॉपिक पर हम वीडियो को ला सके तो मैं मिलता हम लोगों से अगली वीडियो में तो प्लीज अपना ध्यान रखें अच्छे से खाना खाएं पूरा खाना खाएं और प्लीज कभी जूटा खाना ना रखें प्लेट पे हमेशा खाने को खत्म करें उसके इज़त करें उसका सम्मान करें तो मिलता हूं लोगों से अगली वीडियो में टेक केर और बबाए